दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Online Adda For Study YouTube channel पर। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं, किसी भर्ती संबंधित कोई भी जानकारी होती है आप सभी को Online Adda For Study channel के माध्यम से दी जाती है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कई बड़ी और लेटेस्ट अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है उत्तर प्रदेश के अंदर छियालीस हजार पदों पर होने वाली नई भर्तियों के बारे में, जिसको लेकर यहाँ से आदेश जारी किया गया है और इसके बारे में स्पष्ट जानकारी दी गई है कि उत्तर प्रदेश के अंदर छियालीस हजार पदों पर आपको जो भर्तियां वो देखने के लिए मिलेंगी। इसी के साथ अगर बात की जाए तो नई भर्ती के विज्ञापन के बारे में चौदह हजार पदों पर भर्ती का विज्ञापन जारी होगा। साथ ही TGT PGT 2022 के EXAM DATE को लेकर हम बात करेंगे। इसके साथ अगर बात की जाए UPSSSC परीक्षा कैलेंडर के बारे में, वीडियो भर्ती EXAM को लेकर और भी तमाम कई बड़ी जानकारियों के बारे में। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि जानकारी आप सभी को Online Adda For Study channel के माध्यम से रियल ऑथेंटिक सबसे पहले मिलती रहे। शुरुआत करते हैं सबसे पहली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है, क्योंकि उस जानकारी को सबसे पहला दे, सबसे पहले देने का मतलब ये भी है कि आपको कंफ्यूजन बिल्कुल भी ना हो, क्योंकि जैसे ही आप सोकर उठेंगे आपके सामने बहुत सारे समाचार पत्र होंगे और उसके अंदर आपको कंफ्यूज कर देने वाली एक कटिंग भी देखने के लिए मिलेगी, जो कि संबंधित होगी यूपी पीईटी या फिर अगर बात की जाए यूपी टीईटी के बारे में। तो दोस्तों आप सभी को कुछ ऐसा ही यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा। ऊपर लिखा हुआ है टीईटी 2022 की संशोधित उत्तर कुंजी जारी। टीईटी का मतलब होता है टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट। अगर यूपी जुड़ जाए तो वो यूपी का हो जाता है, किसी और स्टेट का जुड़ जाए तो वहाँ का हो जाता है, और सेंट्रल का हो तो CTET जुड़ जाता है। लेकिन यहाँ पे जो लिखा हुआ है टीईटी 2022, आप जानते हैं कि 2022 के अंदर कोई भी टीईटी परीक्षा देखने के लिए नहीं मिली है। अगर कोई परीक्षा हुई है तो पीईटी की परीक्षा देखने के लिए मिली है उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा आयोग के माध्यम से, जिसका नाम लिखा हुआ है प्रारंभिक अर्हता परीक्षा 2022 की संशोधित उत्तर कुंजी जारी कर दी गई है। आयोग की ओर से 15-16 अक्टूबर 2021 को यह परीक्षा दो पालियों में करवाई गई थी। पीईटी 2022 के लिए आयोजित की गई थी, जिसके अंदर पच्चीस लाख बारह हजार अभ्यर्थी ने परीक्षा में अपनी उपस्थिति दर्ज करवाई थी। अब उसी के संबंध में संशोधित उत्तर कुंजी जारी कर दी गई है, तो इसको लेकर कंफ्यूज नहीं होना है। यहाँ पे टीईटी बेशक लिखा हुआ है, लेकिन ये जो मामला है वो पीईटी का। बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है यूपी TGT PGT को लेकर। यूपी TGT PGT के अंदर पदों की संख्या बढ़ाए जाने के लिए, इसके अलावा सीट वृद्धि के लिए छात्रों के माध्यम से उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड पर लगातार धरना प्रदर्शन जारी है। उसी के संबंध में यहाँ पे आप सभी के सामने कुछ इमेजेस के साथ जानकारी भी देखने के लिए मिल जाएगी। TGT PGT को लेकर आप जानते हैं कि पिछले छह दिनों से इस मुद्दे को लेकर धरना प्रदर्शन किया जा रहा है। प्रशिक्षित स्नातक टीजीटी प्रवक्ता, इसके अलावा पीजीटी 2022 के विज्ञापन में पदों की संख्या बढ़ाने के लिए परीक्षा की तारीख घोषित करने को लेकर मांग के संबंध में प्रतियोगी छात्र मोर्चा के माध्यम से धरना प्रदर्शन जारी है। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के सामने दोनों गेट पर प्रतियोगी छात्रों के माध्यम से क्रमिक अनशन किया जा रहा है, लेकिन उनकी जो मांग है वो नहीं सुनी जा रही है। प्रतियोगी छात्र मोर्चा के बैनर तले क्रमिक अनशन का नेतृत्व करने वाले प्रदेश अध्यक्ष विकी खान का कहना है कि चयन बोर्ड के चेयरमैन प्रतियोगी छात्रों को गुमराह कर रहे हैं। ऐसे में अब प्रधानमंत्री को खून से लिखा हुआ पत्र भेजा जाएगा।
इसके लिए दूसरे गुट प्रतियोगी छात्र प्रतिनिधि मंडल के माध्यम से शीतला प्रसाद ओझा ने कोई सुनवाई न होने से आमरण अनशन को चेतावनी दी है और प्रतियोगी छात्र मोर्चा के क्रमिक अनशन को लेकर छठवें दिन भी सोमवार को नारेबाजी के बीच में सीट वृद्धि, इसके अलावा परीक्षा तिथि घोषित किए जाने की मांग देखने के लिए मिली। प्रदेश अध्यक्ष का कहना है कि सोमवार को चेयरमैन और इसके अलावा सचिव अनुपस्थित की रहने की अनशन पर बैठे छात्र छात्राओं में ज़्यादा आक्रोश देखने के लिए मिलेगा। मतलब ये है कि अगर सोमवार को वो नहीं आते तो छात्र और भी ज़्यादा आक्रोशित हो सकते हैं। वहीं दूसरी तरफ दूसरे धरना प्रदर्शन जो जारी है उसके अंदर बाईस हज़ार सीटें जोड़े जाने की मांग की जा रही है और इसके अलावा दोबारा पोर्टल खोलते हुए 2022 के विज्ञापन के अंदर पदों की संख्या को बढ़ाए जाने की मांग की जा रही है और ये अनशन लगातार जारी है। अगर बात की जाए सीट वृद्धि के बारे में तो चयन बोर्ड अभी इसके बारे में कुछ कहने के लिए तैयार नहीं है। अगर बात की जाए इसके अलावा पदों की संख्या के बारे में तो पदों की संख्या बढ़ाए जाने को लेकर भी चयन बोर्ड के अंदर कोई ज़्यादा खास दिलचस्पी अभी तक देखने के लिए नहीं मिली है। अब देखना ये होगा कि अगर चेयरमैन या फिर सचिव आते हैं तो वो TGT PGT 2022 को लेकर क्या कहते हैं। बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है 16 फरवरी से होने वाले एग्जाम को लेकर यहाँ से कार्यक्रम जारी कर दिया गया है। यहाँ पर बात की जा रही है यूपी बोर्ड परीक्षाओं के बारे में। यूपी बोर्ड परीक्षाओं को लेकर 16 फरवरी से आपको देखने के लिए मिलेंगी और इसको लेकर कार्यक्रम जारी कर दिया गया है। यूपी बोर्ड हाई स्कूल व इंटरमीडिएट की जो परीक्षा होंगी वो 2023 की परीक्षाएं 16 फरवरी से शुरू होने वाली हैं। परीक्षाओं का कार्यक्रम सोमवार देर रात को जारी कर दिया गया है। हाई स्कूल परीक्षा 3 मार्च और इसके अलावा इंटरमीडिएट की परीक्षाएं 4 मार्च तक देखने के लिए मिलेंगी। परीक्षा कार्यक्रम की जानकारी प्रदेश के माध्यमिक राज्य शिक्षा मंत्री जो कि आप सभी को देखने के लिए मिलते हैं गुलाब देवी के माध्यम से बता दिया गया है। बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है उत्तर प्रदेश के अंदर छियालीस हजार पदों पर होने वाली भर्ती के बारे में। इसी के साथ हम बात करेंगे चौदह हजार पदों पर आने वाली नई भर्ती के विज्ञापन को लेकर। साथ ही इसको लेकर दो जानकारी और आपको देखने के लिए मिलेंगी वीडियो भर्ती री एग्जाम के बारे में और UPSSSC 2023 की परीक्षा कैलेंडर के बारे में। तो यहाँ पर दोस्तों आप सभी को देखने के लिए मिलेगा उत्तर प्रदेश के अंदर अगर बात की जाए लंबित भर्तियां पूरी हुई तो लगभग बत्तीस हजार युवाओं को मिलेगी नौकरी। लंबित भर्तियां का मतलब ये है कि कुछ ऐसी भर्तियां लंबित हैं अगर जिनको पूरा किया जाए तो बत्तीस हजार सरकारी नौकरियां मिल सकती हैं। सरकार भले ही कागजी तौर पर पाँच लाख भर्तियां देने की बात करती है, लेकिन अगर इन भर्तियों को पूरा कर दे तो बत्तीस हजार छात्रों के घरों में खुशखबरी आ सकती है। इसके अलावा कुछ नई भर्तियों के विज्ञापन भी जारी होंगे जो कि लिखा हुआ है चौदह हजार से ज़्यादा पदों पर नई भर्ती के विज्ञापन जारी करने की तैयारियां हैं। डिटेल में जानकारी नीचे लिखी हुई है। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के माध्यम से भर्ती परीक्षा लंबित परिणाम, इसके अलावा परीक्षा और नए आवेदन की प्रक्रिया पूरी हुई तो लगभग बत्तीस हजार युवाओं को नौकरी मिलेगी। आयोग ने अब 2015 से लंबित भर्तियों को पूरा करने की कवायद तेज की है। जल्दी चौदह हजार से अधिक पदों पर भर्ती के लिए आवेदन मांगे जाएंगे। साथ ही अगर बात की जाए बारह हजार सात सौ नौ पदों पर भर्ती का परिणाम जारी किए जाएंगे और आयोग के माध्यम से विभिन्न विभागों के अंदर कनिष्ठ सहायक, इसके अलावा ग्राम विकास अधिकारी, ग्राम पंचायत अधिकारी और कृषि प्राविधिक भर्ती के लिए बीते वर्ष अधियाचन मिला था। आयोग ने अधियाचन, अधियाचनों को लेकर परीक्षण कराने के बाद तकनीकी अड़चनों के कारण शासन से मार्गदर्शन मांगा था। मार्गदर्शन मिलते ही भर्तियों के जो विज्ञापन है वो जारी कर दिए जाएंगे। उधर आयोग 2015 से जो भी भर्तियां लंबित हैं उनको पूरा करने की जो कवायद है वो भी शुरू कर चुका है। तो ऐसे में अगर बात की जाए यहाँ से भर्तियों के बारे में तो चौदह हज़ार पदों पर नई भर्ती के विज्ञापन जारी होंगे, जिसके अंदर आपको भर्तियां देखने के लिए मिलेंगी। कनिष्ठ सहायक की पाँच हज़ार पदों पर, कृषि प्राविधिक की अगर बात की जाए तो तीन हज़ार पाँच सौ पदों पर, गन्ना पर्यवेक्षक के नौ सौ इक्यावन पद आपको देखने के लिए मिलेंगे। इसके साथ ही इक्कीस सौ पदों पर ग्राम पंचायत अधिकारी, पच्चीस सौ पदों पर आपको देखने के लिए मिलेगी। दो हज़ार पीईटी 2022 के अभ्यर्थियों में इसमें बैठने का मौका मिलने वाला है, जो भी पीईटी 2022 के अंदर अच्छा स्कोर लेकर के आने वाले हैं। इसके अलावा बारह हज़ार सात सौ नौ पदों पर इस भर्ती को लेकर, मतलब अलग अलग भर्तियां जैसे कि लेखपाल भर्ती, इसके अलावा और भी भर्ती, उनके परिणाम यहाँ से जारी कर दिए जाएंगे। इसके अलावा अगर बात की जाए कुछ और भर्तियों के बारे में जो कि आपको अप्रैल के बाद देखने के लिए मिलेगी, लंबित भर्तियों में पाँच हज़ार एक सौ बहत्तर पदों पर भर्ती परीक्षा अप्रैल के बाद आयोजित की जाएगी। दो हज़ार सोलह से लंबित समाज कल्याण विभाग के ग्राम विकास अधिकारी के नौ उन्नीस सौ तिरपन पदों पर, कनिष्ठ सहायक के दो हज़ार दो सौ चौबीस पद, इसके अलावा वन दरोगा भर्ती की अगर बात की सात सौ एक पदों भर्ती के लिए परीक्षा अप्रैल के बाद देखने के लिए मिलेगी। तीनों भर्ती परीक्षाओं के लिए करीब सोलह लाख से ज़्यादा अभ्यर्थी परीक्षा का इंतजार कर रहे हैं। सम्मिलित तकनीकी सेवा दो सौ चौरानवे पदों के लिए दो हज़ार सोलह से लंबित परीक्षा परिणाम का आयोजन किया जाएगा। इसी के संबंध में जो उनके अध्यक्ष हैं उनके माध्यम से बयान भी दिया गया है कि लंबित परिणाम जारी करने और भर्ती परीक्षा प्रक्रिया को लगातार जारी रखने के लिए इसके माध्यम से आयोग समय समय पर अपडेट करता रहता है, जिसको लेकर उनके माध्यम से तैयारियां की जा रही हैं और लगभग सभी परीक्षाओं को लेकर यहाँ पर जानकारी दे दी गई है। कुछ ऐसी भर्तियों के परिणाम जिनके यहाँ से जारी किए जाएंगे वो भी यहाँ पर आयोग के माध्यम से बता दिया गया है। तो आयोग ने पूरा का पूरा परीक्षा कैलेंडर साइज जारी कर दिया है, जिसमें आने वाले परिणाम के बारे में बताया है, परीक्षा को लेकर जानकारी दी है, कुछ नई भर्तियों के यहाँ से जो विज्ञापन है वो भी जारी होंगे और पुरानी भर्तियों के अंदर कितने पद हैं इसके बारे में भी जानकारी दे दी है। अब इसको बस ज़मीनी स्तर पर लाना बाकी है और अगर ऐसा हुआ तो लाखों अभ्यर्थियों के घर में खुशी आने वाली है। तो फिलहाल इस वीडियो के माध्यम से इतना ही। Thank you for watching this video.